कई लोग आधार कार्ड पर अपनी फोटो देखकर संतुष्ट नहीं होते और आधार कार्ड पर फोटो को लेकर तो कई मीम भी बन चुके हैं अगर आप भे अपने आधार कार्ड के फोटो से बहुत जादा खुश नहीं है तो आप आधार कार्ड में फोटो चेंज या अपडेट करवा सकते हैं लेकिन खयाल रखे इसके लिए आपको किसी भी तस्वीर को जमा करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि Executive webcam का उपयोग करके मौके पर ही तस्वीर क्लिक करता है तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आप अपने आधार कार्ड में फोटो को कैसे बदल सकते हैं या फिर अपडेट कर सकते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है निकटम आधार नामांकन केंदर पर जाए या आधार सेवा केंदर डाउनलोड करें अब फॉर्म को पूरिस आधानी से भरें भरे हुए फॉर्म को जमा करें और अपना बायोमेट्रिक विवरंड दें एक्जेक्यूटिव के फॉर्म लेने के बाद एक्जेक्यूटिव आपकी लाइव फोटो खीचवेगा डीटेल अपडेट करने के लिए 25 रुपे प्लस GST का शुल्क देना होगा अब आपको एक URN युक्तिक पर्ची मिलेगी URN से आधार अपडेट की स्थिती आउनलाइन पर आप चेक कर सकते हैं अपडेटिड आधार कार्ड डाउनलोड करने के लिए UIDAI पोटल पर जाईए अपडेट के बाद आपको अपने आधार डीटेल को M आधार अप में रिफ्रेश करना होगा आधार कार्ड को डीजी लॉकर अप में भी अपडेट करना ज़रूरी है सेल्फ सर्विस अपडेट पोटल यानि SSUP के माध्यम से आधार कार्ड में फोटो बदलने की कोई आनलाइन प्रक्रिया नहीं है वीडियो डेस्क अमरुजाला.ड़ कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें